नमस्कार, आप देख रहे हैं Bihari news. बिहार में कोरोना का संक्रमण लगातार बढ़ते जा रहा है। बिहार में टेस्टिंग बीस हजार से ज़्यादा होने लगी है। ऐसे में कोरोना मरीजों के मिलने की संख्या में भी भारी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। कोरोना मरीजों के बढ़ती संख्या को देख प्रशासन ने मरीजों की सुविधा के लिए कई व्यवस्थाएं की हैं, लेकिन कोरोना से जुड़ी की गई व्यवस्थाओं और दी जा रही सुविधाओं के बारे में आम जन को जानकारी नहीं होने के कारण उन्हें काफ़ी परेशानी और दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे में प्रशासन ने बिहार की जनता के लिए संजीवन मोबाइल ऐप लॉन्च किया है, जो उन्हें बिहार राज्य में कोरोना संबंधी सभी जानकारी उन्हें मोबाइल पर ही उपलब्ध करा देगा। इस ऐप में आपको कोरोना से जुड़ी सभी महत्वपूर्ण जानकारियां आपको घर बैठे मिल जाएंगी, जैसे आपके निकट कहां-कहां कोरोना की जांच की जा रही है, नज़दीकी आइसोलेशन केंद्र कहां पर है, नज़दीकी कोविड स्वास्थ्य केंद्र की जानकारी, किस आइसोलेशन सेंटर में कितने बेड हैं और उनमें से कितने खाली हैं। अगर स्वास्थ्य केंद्र से जुड़ी कोई शिकायत है तो वो आप इस ऐप से कर सकते हैं, इस ऐप के माध्यम से शिकायत दर्ज कर सकते हैं। साथ में आप मैसेज करके भी कई महत्वपूर्ण जानकारियां इस ऐप के माध्यम से ले सकते हैं। अब हम आपको दिखाते हैं कि इस ऐप को डाउनलोड कैसे करना है और इसका इस्तेमाल कैसे होगा। आप तीन जगहों पर इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। पहला है W W W health dot B I H dot N I C dot in, दूसरा है state health society Bihar dot O R G और तीसरा है प्ले स्टोर। लेकिन तीन अगस्त के बाद से ही आप इसे यानी sanjivan app को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर पाएंगे। यानी अभी यह दो जगह ही उपलब्ध है। पहला W W W dot health dot B I H dot N I C dot in और तीसरा है W W W dot state health society Bihar dot O R G. मैं इसे स्टेट हेल्थ सोसाइटी बिहार के वेबसाइट से डाउनलोड करने वाला हूं। तो चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर। तो अभी हम आ गए हैं गूगल पर और यहाँ पर हम सर्च करेंगे state health society Bihar dot O R G. ये हमने सर्च किया है और अब हम यहाँ पर गो करेंगे। ये रहा राज्य स्वास्थ्य समिति स्टेट हेल्थ सोसाइटी का ऑफिशियल वेबसाइट। यहाँ पर हम देखेंगे कि यहाँ पर संजीवनी संजीवन माफ़ करिएगा संजीवन मोबाइल ऐप का यहाँ पर ऑप्शन दिया है। इस पर हम अब क्लिक करेंगे और ये देखिए यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन आ गया है। यहाँ पर अब हम इसको डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोडिंग ये ज़्यादा बड़ा साइज का नहीं है, मात्र सात एम बी का ही है। और इसको डाउनलोड करने के बाद अब हम यहाँ पर ओपन पर क्लिक करेंगे और ओपन कर लेंगे इसको। यहाँ पर देखिए इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा, फिर अब हमें इंस्टॉल पे क्लिक करना है और इंस्टॉल कर लेना है इसको। अब ये इंस्टॉल हो रहा है।
जैसे ही इंस्टॉल हो जाएगा, ये देखिए इंस्टॉल हो चुका है ये sanjivan app और यहाँ पर ओपन करेंगे। ओपन करते ही हम यहाँ पर देखेंगे अलाउ का ऑप्शन मांगेगा, हमें कुछ नहीं करना है ज़्यादा, बस ऐसे अलाउ कर देना है सब चीज़ों को, जो भी अलाउ की ऑप्शन मांगेगा अलाउ करते चलिए। जैसे ही अलाउ करेंगे ये ओपन हो जाएगा। देखिए sanjivan app ओपन हो चुका है। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन होंगे, ऊपर में देखिएगा टेस्ट के लिए रजिस्टर करें, नज़दीकी कोविड परीक्षण केंद्र, होम आइसोलेशन, स्वघोषणा, नज़दीकी कोविड स्वास्थ्य केंद्र और नज़दीकी कोविड अस्पताल, सामान्य प्रश्न, ऐसे कई ऑप्शन यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे होंगे। इसके अलावा यहाँ पर चार्ट का भी ऑप्शन आपको दिखाई देगा, यहाँ पर फ़ोन का भी ऑप्शन आपको नीचे दिखाई देगा, आप देख सकते हैं। यहाँ पर अगर आपको कोई समस्या है तो आप यहाँ पर चार्ट कर सकते हैं, कोई जानकारी लेनी है तो चार्ट या फ़ोन करके, चार्ट यानी मैसेज करके आप उनसे पूछ सकते हैं या फ़ोन करके आप उनसे जानकारी मांग सकते हैं। अब यहाँ पर हम टेस्ट करने के लिए रजिस्टर करते हैं पहले, तो ये देखेंगे जब हम टेस्ट के लिए रजिस्टर का जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करते हैं तो हमसे पूछा जाता है कि, कहा जाता है केस पंजीकरण, यानी अपना पंजीकरण कराइए, नाम डालना है, आयु डालना है, मोबाइल नंबर दीजिए, लिंग और अपने संपर्क की जो भी जानकारियां हैं वो आपको यहाँ पर देना होगा, राज्य, जिला, ब्लॉक, राष्ट्रीयता, पिन कोड। उसके अलावा आपको लक्षण बताने होंगे कि आप में किस प्रकार के लक्षण है, बुखार है, खांसी है, सांस लेने में तकलीफ है या कोई भी लक्षण नहीं है, लक्षण की कब से हो रहा है इसका तारीख यहाँ ऑप्शन में देना होगा। इसके अलावा क्या आप कंटेनमेंट जोन में रहते हैं इसके बारे में बताना होगा। कोविड नाइन्टीन मामले के किसी केस से आपका संपर्क हुआ है, येस और नहीं, ये देना होगा। और गंभीर चिकित्सा स्थिति, क्या आपको पहले से कोई बीमारी है इसके बारे में आपको बताना होगा। जैसे कि इसमें देखिए ऑप्शन दे रहा है कि आपको कोई बीमारी है तो इसके बारे में आप इस पर आपको क्लिक कर देना है, ज़्यादा कुछ नहीं। मुझे नहीं है ये सब और मुझे टेस्ट नहीं कराना है तो मैं इसको पंजीयन नहीं करूँगा, है ना, मैं बस आपको ये जानकारी के लिए कर सकता। पीछे चलते हैं और अब हम दूसरा नज़दीकी कोविड परीक्षण केंद्र को ओपन करेंगे। इस ये जो सुविधा दी गई है कि आपके आसपास क्या जांच केंद्र कहाँ पर है इसके बारे में बताया गया। देखिए मेरा पटना लोकेशन दिखा रहा है, तो ये मेरा ऊपर वाला जो है सबसे मेरा नज़दीकी है। उसके अलावा मैं जितना नीचे जाऊंगा ये मुझसे थोड़ा दूर होते जाएगा। मतलब जांच केंद्र का जो दायरा है वो मेरे लोकेशन से 100 किलोमीटर के अंदर है। 100 किलोमीटर तक मेरे आसपास कहाँ कहाँ किस किस जगह पर कोविड का जांच हो रहा है, कोरोना का जांच हो रहा है, वो ये पूरी जानकारी देता है। देख सकते हैं आप कि ये लोकेशन आपको बता रहा है, साथ में ये भी बता रहा है कि वो आपके लोके अभी के आपके लोकेशन से कितना दूर है, यानी आपको अपने फ़ोन में लोकेशन ऑन रखना होगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। देखिए यहाँ पर नीचे आपको दिखाऊंगा मैं, देखिए ये 100 किलोमीटर तक आपके अंदर जितने भी जांच केंद्र हैं कोरोना के, वो सभी जांच केंद्र आपको ये बता देगा।
इस, इसके अलावा मान लीजिए कि आपको जानकारी लेनी है, जैसे मैं आपको क्लिक करके भी दिखा देता हूँ कि कैसे आप जानकारी ले सकते हैं। जो भी आपको कहीं आपको लगता है कि नहीं ये मेरे सबसे नज़दीक है, उस पर क्लिक कीजिएगा तो ये गूगल मैप के द्वारा आपको उसका रास्ता भी बता देगा कि आप वहाँ पर कैसे पहुँचेंगे। हम बैक आते हैं और तीसरा जो होम आइसोलेशन स्व घोषणा है इस पर क्लिक करते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या है। ये देखिए, इसमें आपसे मोबाइल नंबर मांगा जा रहा है। मोबाइल नंबर देने के बाद आपको ओटीपी मिलेगा, उसको दर्ज करना होगा और आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं। ओटीपी देने के बाद आप अंदर देखेंगे कि यहाँ मैं घोषित करता हूँ कि मेरे पास होम आइसोलेशन के लिए एक अलग कक्ष और शौचालय की सुविधा है, यानी आपको सुविधा है आपके घर में होम आइसोलेशन की अलग रहने की। अगर आप पॉजिटिव आ गए हैं और आपको घर में ही सुविधा है तो आप इस पर मोबाइल नंबर दर्ज कर, ओटीपी दर्ज कर आप स्वघोषित कर सकते हैं। पहले आपको इसके लिए जिला अधिकारी को एक एफिडेविट देना होता था, अब ये सुविधा दे दी गई है कि आप घर से फ़ोन से ही स्वघोषित कर देंगे कि हम मैं अपने घर में ही आइसोलेशन में रहना चाहता हूँ। तो ये सुविधा भी बेहतर है ताकि आपको दौड़ धूप से झंझट से छुटकारा मिल जाएगा। अगला है नज़दीकी कोविड अस्पताल स्वास्थ्य केंद्र, इसको भी देखेंगे तो आप, इसका मतलब है कि जो आपके नज़दीकी जो अस्पताल है आपके लोकेशन के नज़दीक में, उसके 100 किलोमीटर के दायरे में जितने भी कोविड के अस्पताल हैं उसके बारे में बता दिया जाएगा आपको कि वहाँ पर कितने बेड हैं और कितने बेड खाली हैं। यानी कि आपके लोकेशन लोकेशन से सबसे नज़दीकी अस्पताल जो कि सबसे ऊपर होगा और सबसे दूर अस्पताल वो सबसे नीचे होगा। तो इस आधार पे आप आसानी से देख सकते हैं कि कौन से आपके घर के नज़दीक के अस्पताल में जहां पर कोविड का इलाज हो रहा है और वहां बेड है, यानी आइसोलेशन सेंटर है जहां पर मरीज को रखा जा सकता है या एडमिट लिया जा सकता है और वहां पर रख के उसका इलाज किया जा सकता है। कितने बेड हैं देख सकते हैं कि बेड कितने हैं और उसमें खाली कितने हैं, यानी total bed and vacant bed दोनों ही इसमें जानकारी दी गई है लोकेशन के साथ में ही। आपको दिक्कत नहीं होगा, आप उस पर क्लिक करिएगा, आपको जाने आने का पूरा रास्ता भी आपके घर से दिखा दिया जाएगा, यानी आपके लोकेशन से। अब देखते हैं नज़दीकी कोविड अस्पताल, यानी कि अन्य जो भी अस्पताल हैं जहां पर अन्य मरीजों का इलाज हो रहा है, जैसे प्राइवेट अस्पताल भी हैं जहां पर इलाज हो रहा है, तो उसके बारे में भी पूरी जानकारी दी गई है कि वहां पर कितने बेड हैं, कौन से अस्पताल में इलाज हो रहा है और कौन से में नहीं, और कितने बेड वहां पर खाली हैं कोरोना मरीज़ के, इसके बारे में पूरी जानकारी आपको देख रहे हैं कि नज़दीकी कोविड अस्पताल डीसीएससी का जो ये ऑप्शन है इसमें आपको मिल जाता है। इसके अलावा आप देखेंगे कि यहाँ पर शिकायत दर्ज करने का एक ऑप्शन है कि यानी आपको कोई शिकायत है किसी के प्रति तो वो आप यहाँ पर दर्ज कर सकते हैं। इसके ऑप्शन को जब क्लिक करते हैं तो इसमें नाम, अपना मोबाइल नंबर देना होता है, अपना जिला बताना होगा कि किस ज़िले से हैं, फिर ब्लॉक, उसके बाद आपको शिकायत की श्रेणी क्या है, मतलब कि आप किसके खिलाफ शिकायत करना चाहते हैं, परीक्षण केंद्र जो टेस्ट कर रहा है, स्वास्थ्य केंद्र यानी जहाँ इलाज होता है, इसमें से कोई ऑप्शन चुन सकते हैं आप। उसके बाद यहाँ पर आपको विवरण जो है, पहले ये देखिए शिकायत श्रेणी का चयन करें, परीक्षण केंद्र, स्वास्थ्य केंद्र, अस्पताल संबंधी, एम्बुलेंस के खिलाफ शिकायत करनी है, जिला नियंत्रण कक्ष से भी आपको शिकायत है, किसी प्रकार का अगर सहयोग नहीं मिल रहा है तो कोविड सहायता केंद्र से संबंधी या कोई अन्य आपको कोई शिकायत है किसी के प्रति तो वो आप यहाँ पर दर्ज करा सकते हैं। इसमें से कोई भी ऑप्शन आप चुन सकते हैं अपने शिकायत की श्रेणी के अनुसार। इसके बाद आपको उस शिकायत के संबंध में विवरण देना होगा कि क्या शिकायत है, विवरण दर्ज करें, यानी यहाँ पर आप बताएंगे कि क्या शिकायत है। उसके बाद अगर आपके पास उससे जुड़ा कोई सबूत के तौर पर कोई फोटो है तो वो भी आप यहाँ पर लगा सकते हैं कि ये आपका ये शिकायत है। अब है यहाँ पर देखिए जिला आपातकालीन संपर्क विवरण, इसको जब आप क्लिक करेंगे जिला आपातकालीन संपर्क विवरण, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि इस पूरे अड़तीसों जिला, बिहार में जितने भी जिले हैं सभी जिले कि आपातकालीन नंबर दिए गए हैं, जहां से आपको कोई अगर मदद लेनी हो, अगर मान लीजिए बहुत ही बुरी परिस्थिति में फंसे हुए हैं और आपको कहीं से कोई सहयोग नहीं मिल रहा है, तो आप इस जिला आपातकालीन संपर्क विवरण पर कॉल कर, जो ये नंबर सभी जिलों का है, तो याद रखिएगा आपको अपने ज़िले के नंबर पर फ़ोन करना है। अगर आप सीतामढ़ी के हैं तो सीतामढ़ी के ज़िले पर फ़ोन कर, नंबर पर फ़ोन करेंगे। देखिए आगे जिला लिखा हुआ है, उसके आगे नंबर लिखा हुआ है, तो अपने ज़िले के नंबर पर फ़ोन करके आप आपातकालीन संपर्क कर सकते हैं और वहां से सहयोग ले सकते हैं। आप देख रहे होंगे कि सभी ज़िले ज़िले हैं, एक नंबर है, दो नंबर है, किसी में तीन तीन नंबर भी दिए हुए हैं। तो जिन जिस ज़िले में जितने केंद्र बनाए गए होंगे आपातकाल के, उतने नंबर आप यहाँ पर देख रहे होंगे। तो ये भी एक अच्छी सुविधा है कि अगर आप कहीं फंसते हैं तो उसके लिए भी यह आपको सहयोग करेगा। अब यहाँ पर देख रहे होंगे कि थोड़े बहुत उस संजीवन मोबाइल ऐप के बारे में बताया गया है। देखिए ये तो ठीक है कि चलिए जो मोबाइल ऐप बना दिए गए हैं जिससे सुविधा के लिए, ये बिहार से बाहर दिल्ली या अन्य राज्यों में पहले से यह ऐप मौजूद है, लेकिन इस ऐप में कई खामियां भी मिलती हैं। जैसे कि इस ऐप में सबसे बड़ी समस्या यह है कि अपडेट नहीं किया जाता है। जैसे मान लीजिए किसी अस्पताल में सौ बेड है, लेकिन वो सौ बेड आज रात को उसमें से अस्सी बेड भर गए मरीज से, तो बचे कितने, बीस बेड। लेकिन वो अस्सी बेड जो भरे हैं उसको एट अ टाइम अपडेट करना होगा, तभी यह काम करेगा, वरना लोगों को लगेगा कि वहाँ सीट खाली है, वहाँ पर बेड खाली है, वो पहुँच जाएंगे वहाँ पर, लेकिन किसी प्रकार का उन्हें सहयोग नहीं मिलेगा, क्योंकि उतना बेड वहाँ खाली अगर नहीं होगा तो फिर ये समझिए कि उन्हें डबल परेशानी झेलनी पड़ जाएगी। इसलिए ज़रूरी है कि इस बात का ध्यान रखा जाए कि किसी प्रकार की अपडेट जो करनी है उसमें देरी ना हो। अगर जो भी काम हो रहा है उसे तुरंत तुरंत अपडेट किया जाए, क्योंकि लगातार यह सामने आई है, ये जो इसकी कमियां वो यही है कि इसको अपडेट लगातार नहीं किया जाता है। हालांकि सुविधा अच्छी है, उम्मीद है कि आपको इससे ज़रूर फ़ायदा होगा और आप इसको डाउनलोड करके रख सकते हैं। फिलहाल बिहार में कोरोना का चैन बढ़ता जा रहा है, उसमें यह काफ़ी कारगर होगी, आपके इलाज में, आपके जांच में काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान यह ऐप दे सकता है। तो फिलहाल के लिए इतना ही। खबरों से बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news। धन्यवाद।